नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सबी फीडियो की नौटिपिकेशन मिले आपको सबसे पहल आज मैं आपको जिस फल के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका नाम है नाकफनी दोस्तो ये एक काटेदार पौदा होता है और इसको सब्जी के तौर में भी इस्तमाल किया जाता है यहाँ पौदा सूखी बंजर जगा में उपता है इस पौदे को बहुत कम पानी की दूरत होती है पहला हड्यों के लिए फाइदेमंद दोस्तो नाकफनी हमारी हड्यों के लिए काफी फाइदेमंद होता है क्योंकि इसमें केल्शियम की मात्रा बहुत ज्यादा होती है जो हड्यों के लिए काफी फाइदेमंद है दूसरा सूजन कम करने में नाकफनी की पत पानाव से जुड़े लक्षन भी शामिल है तीसरा अनिंद्रा के उपचार में इसमें मैगनेशियम भी होता है जो अनिद्रा चिंता या बेचैनी से ग्रसित लोगों में निंदा पैदा करने के लिए एक उपयोगी खनीज है यह शरीर में सेसो टोनिंग की डिलीज करता है जिसके परिणाम स्वरूप मेटाबोलिजम का स्थर बढ़ जाता है है क्या है जिस स्थर कि जब हम कृटाा है